सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
जय हिंद, जय राजधानी। कैसे हैं आप सभी? मैं हेमंत कुमार सिंह, आप सभी का बायोलॉजी मेंटर, एक बार फिर से हमारे राजधानी परिवार के यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। Today we are going to studying about the human digestive system. ठीक है, मैं इससे पहले फ्यू सेकेंड्स के लिए आपको बता दूं कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको क्या बताया था। हमने प्रीवियस लेक्चर में Human Physiology के अलग अलग बिल्कुल बेसिक जो एस्पेक्ट्स होते हैं जो हमें मालूम होना चाहिए उसके बारे में स्टडी किया था, और मैंने आपको Human Physiology में कौन कौन से चैप्टर्स को किस सीक्वेंस में स्टडी करना है ये भी बताया था। इसके साथ साथ हमने जो इसका वेरी फर्स्ट चैप्टर होता है जिसे हम डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं, Human Digestive System कहते हैं, उसे हमने क्या कर दिया था, स्टार्ट कर दिया था। लेकिन हमने वहां पे बेसिकली कुछ एक बेसिक बातें, डाइजेशन का डेफिनेशन देखा था, साथ साथ टाइप्स ऑफ डेफिनेशन के बारे में हमने भी क्या किया था, डिस्कस किया था। उसी लेक्चर को आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं और in this particular lecture we are going to studying about the parts of all the organs and digestive gland which are generally associated with the human digestive system. हम उसे क्या करने वाले हैं, इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं with the help of diagrammatic representation. देखिए यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ बात करें कि ह्यूमन का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, मतलब मानव का जो पाचन तंत्र होता है, इसे हम जनरली स्टडी टू कैटेगरी में डिवाइड करके करते हैं। ठीक है, मैंने कहा इसको स्टडी करने के लिए इसको हम कितने कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, तो मैंने कहा इसे टू कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, या फिर हम इसे सिंपली ये कह सकते हैं कि ह्यूमन का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, मानव का पाचन तंत्र, वो दो भागों से मिलकर बना होता है, टू पार्ट्स से मिलकर बना होता है। इन पार्ट्स के बारे में हम आज डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। देखिए मैंने कहा जो फर्स्ट पार्ट होता है स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है एलिमेंट्री कैनाल। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं। अब ये एलिमेंट्री कैनाल में कौन कौन से ऑर्गन्स आते हैं हम इसके बारे में स्टडी करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि एलिमेंट्री कैनाल को हिंदी में क्या कहते हैं, इसे कहते हैं आहार नाल। क्या कहा जाता है इसे? इसे आहार नाल कहा जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पे ह्यूमन के डाइजेस्टिव सिस्टम का जो सेकेंड पार्ट होता है इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है डाइजेस्टिव ग्लैंड। क्या कहेंगे इसे? कहेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड, जिसका सिक्रेशन डाइजेशन के प्रोसेस में हेल्प प्रोवाइड करता है, मदद करता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे डिफरेंट टाइप के डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करने वाले हैं। तो बेसिकली आपने देखा कि जो मानव का पाचन तंत्र है वो आहार नाल के साथ साथ पाचक ग्रंथियों से क्या होते हैं, निर्मित होते हैं। यहां पर अगर डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करें तो इसे क्या कह सकते हैं, इसे कहा जाता है स्टूडेंट पाचक ग्रंथि। क्या कहते हैं इसे?
इसे पाचक ग्रंथि कहते हैं। अब चलिए यहाँ पे इन दोनों ही पर्टिकुलर पार्ट्स के बारे में वन बाय वन क्या करने वाले हैं, हम स्टडी करने वाले हैं कि कौन-कौन से ऑर्गन्स जो हैं यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल से संबंधित होते हैं, रिलेटेड होते हैं, and which particular types of gland that are basically commonly known as a human digestive gland. हम इन दोनों टॉपिक को अब डिस्कस करने वाले हैं। देखिए अगर यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो सिंपली यहाँ पे आपको बस इतना पॉइंट ध्यान रखना है कि मानव का जो आहार नाल होता है वो पर्टिकुलर किन अंगों से बने होते हैं। मैंने कहा यहाँ पर ये जो है एलिमेंट्री कैनाल माउथ से लेकर के, कहाँ से लेकर के, मैंने कहा मुख से लेकर के, माउथ से लेकर के एनस तक जो भी ऑर्गन्स आते हैं, जो भी पार्ट्स आते हैं, जो भी भाग आते हैं, वो एलिमेंट्री कैनाल के क्या होते हैं, पार्ट्स होते हैं। ठीक है, अब देखिए एलिमेंट्री कैनाल के बारे में मैंने आपको क्या बताया, सिंपली फर्स्ट जो वेरी फर्स्ट पॉइंट है कि माउथ से एनस तक जो भी ऑर्गन्स आते हैं, जो भी पार्ट्स के बारे में हम स्टडी करते हैं वो एलिमेंट्री कैनाल में आते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम वन बाय वन इन सभी पार्ट को क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। देखिए इस डायग्रामेटिक चार्ट के माध्यम से आप जो है ये समझ पाएंगे कि कौन-कौन से ऑर्गन्स को हमें जो है वन बाय वन इस चैप्टर में कवर करना है। वेरी फर्स्ट जो ऑर्गन होता है स्टूडेंट, बेसिकली इसे क्या कहते हैं आप जानते हैं, इसे कहा जाएगा माउथ। क्या कहेंगे, माउथ कहेंगे। माउथ में भी बेसिकली हम किसकी बात करेंगे कि माउथ में क्या होता है, बेसिकली माउथ है क्या, हम ये पढ़ेंगे कि ये ट्रांसवर्स स्लिट होता है। क्या है, मैंने कहा ये एक अनुप्रस्थ प्रकार का छिद्र है जो कि अपर लिप और लोअर लिप के बीच में प्रेजेंट होता है। मतलब ऊपरी ओष्ठ और जो निचले ओष्ठ होते हैं उसके बीच में जो ट्रांसवर्स स्लिट प्रेजेंट होता है उसे माउथ कहते हैं। लेकिन हम जब माउथ के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे तो माउथ को भी हम पर्टिकुलर टू कैटेगरी में डिवाइड करके स्टडी करते हैं। It means इसी से सिमिलर टर्म जो होता है इसे बकल कैविटी भी हम इसमें पढ़ते हैं। इसके साथ साथ ओरल कैविटी, मुख गुहा के बारे में हमें क्या करना होता है, पढ़ना होता है। तो माउथ में ही हम बेसिकली किसके बारे में पढ़ेंगे, मैं आपको बकल कैविटी के बारे में बताऊंगा। किसके बारे में, मैं आपको बकल कैविटी के बारे में बताऊंगा। बकल कैविटी, बकल कैविटी को ही हम कहते हैं क्या, इसी को कहा जाता है स्टूडेंट ओरल कैविटी। क्या कहते हैं इसी को, इसी को ओरल कैविटी कहते हैं। या फिर हम ये देखेंगे कि बकल कैविटी में हम ओरल कैविटी के बारे में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। ठीक है, क्योंकि बकल कैविटी के भी टू पार्ट्स होते हैं, एक पार्ट होता है वेस्टिब्यूल और जो नेक्स्ट पार्ट होता है वो होता है ओरल कैविटी, मुख गुहा। ठीक है, इसके बारे में हमें पढ़ना है। तो फर्स्ट पार्ट मैंने कहा ये क्या है, मैंने कहा फर्स्ट पार्ट होता है क्या, माउथ। अब हम डिस्कस करते हैं कि एलिमेंट्री कैनाल का नेक्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट क्या होता है स्टूडेंट। देखिए ये जो सेकेंड पार्ट होता है स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, माउथ और बकल कैविटी, ओरल कैविटी के बाद जो आता है इसे हम कहते हैं फेरिंग्स। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाएगा फेरिंग्स। ठीक है, अब देखिए फेरिंग्स को हिंदी में क्या कहा जाता है, देखिए फेरिंग्स को कहते हैं ग्रसनी। क्या कहते हैं इसे, फेरिंग्स जो है वो क्या कहलाते हैं, मैंने कहा ग्रसनी कहलाते हैं। ठीक है, और ये ग्रसनी के बारे में कौन सा पॉइंट आपको लर्न करना है, जब हम ग्रसनी के बारे में पढ़ते हैं या पाचक तंत्र में, तो ये कहा जाता है कि ये फूड पार्टिकल के साथ साथ जो एयर के पार्टिकल्स होते हैं, जो आ, मुख के माध्यम से जो भी यहाँ पे आ, वायु के जो कण आते हैं, तो इन दोनों के लिए, एयर के लिए भी मतलब वायु के लिए भी और साथ साथ फूड सब्सटेंस के लिए भी, दोनों ही प्रकार के जो है सब्सटेंस के लिए ये क्या होते हैं, बेसिकली एक कॉमन पाथवे होता है, उभयनिष्ठ मार्ग होता है, जहां पे जिस पर्टिकुलर पाथवे से, जिस माध्यम से यहाँ पर एयर भी पास होता है, साथ साथ फूड पार्टिकल्स भी क्या होता है जो है यहाँ पे पास होता है। इसीलिए इसके इसे क्या क्या कहते हैं हम, इसे उभयनिष्ठ मार्ग कंसिडर करते हैं, एक कॉमन पाथवे होता है। ठीक है, तो मैंने कहा ये फेरिंग्स क्या है, मैं यहीं पे मेंशन कर देता हूँ कि pharynx is a common pathway, एक उभयनिष्ठ मार्ग होता है। अब ये कॉमन पाथवे किसके लिए होता है, हम यहाँ पे ये डिस्कस कर लेते हैं। मैंने कहा उभयनिष्ठ मार्ग किसके लिए होता है, मैंने कहा यहाँ पर जो है इस पर्टिकुलर भाग से एयर मतलब वायु भी पास होते हैं, साथ साथ यहाँ पर फूड पार्टिकल्स भी क्या होते हैं, पास होते हैं। फूड पार्टिकल्स भी क्या होते हैं, पास होते हैं, भोजन के कण भी पास होते हैं। लेकिन यहाँ पे specially when I talk about the types of pharynx, जिसके बारे में हमें आने वाले टॉपिक्स में स्टडी करना है, तो इसी पर्टिकुलर चार्ट में हम इसके टाइप्स को भी डिस्कस करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट टाइप ऑफ फेरिंग्स के बारे में पढ़ते हैं उसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहा जाएगा नेजोफेरिंग्स। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं नेजोफेरिंग्स। क्या कहा जाएगा, इसे कहते हैं नेजोफेरिंग्स। जो नेक्स्ट पार्ट होता है इसे क्या कहेंगे, इसे कहेंगे ओरोफेरिंग्स। क्या कहेंगे इसे, इसे कहेंगे ओरोफेरिंग्स। हम इसके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे आने वाले टॉपिक्स में, बट यहाँ पे हम ओनली पार्ट्स के जो है नेम मेंशन कर रहे हैं कि कितने पार्ट्स होते हैं फेरिंग्स के। तो मैंने कहा यहाँ पर थ्री पार्ट्स होते हैं, टू पार्ट्स के बारे में देखा हमने, कहा यहाँ पर नेजोफेरिंग्स होता है, ओरोफेरिंग्स होता है। ओरोफेरिंग्स के साथ साथ यहाँ पे जो थर्ड पार्ट होता है ग्रसनी का और फेरिंग्स का, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाएगा लेरिंगोफेरिंग्स। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं लेरिंगोफेरिंग्स। क्या कहा जाएगा इसे, लेरिंगोफेरिंग्स कहा जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सिंपली मैं ओरली आपको क्या करने वाला हूँ, एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि ये जो नेजोफेरिंग्स है, ग्रसनी का वह भाग है, फेरिंग्स का वह भाग है जो नेजल चैम्बर से जुड़े हुए होते हैं, एसोसिएटेड होते हैं, नासा गुहा से जो है क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, अटैच होते हैं, इसीलिए क्या कहेंगे इसे, नेजोफेरिंग्स। लेकिन अगर हम किसकी बात करें, ओरोफेरिंग्स की, तो देखिए यहाँ पे एक टर्म आ रहा है ओरो। ओरो जो है बेसिकली क्या रिप्रेजेंट करता है, ये ओरल कैविटी को रिप्रेजेंट करता है। तो मुख गुहा से संलग्न जो ग्रसनी का भाग है उसे क्या कहते हैं, ओरोफेरिंग्स कहते हैं। लेरिंगोफेरिंग्स, लेरिंगो जो है बेसिकली यहां पर जो है लिंगुआ या फिर टंग से रिलेटेड टर्म होता है, मतलब जिह्वा से संबंधित और उससे जुड़ा हुआ अटैच फेरिंग्स का पार्ट क्या कहलाएगा, मैंने कहा ये कहलाएगा लेरिंगोफेरिंग्स। तो हमें इन तीनों पार्ट्स के बारे में आने वाले टॉपिक्स में डिटेल में क्या करना है, स्टडी करना है। साथ साथ मैंने आपको बताया कि ये जो बकल कैविटी होता है स्टूडेंट, जिसे हम माउथ या फिर ओरल कैविटी कंसीडर कर रहे हैं, इसे मुख गुहा कहते हैं। और यहाँ पे बकल कैविटी में हमें कौन कौन से पर्टिकुलर पार्ट्स और स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल में पता होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि यहाँ पे हम किस किस के बारे में पढ़ेंगे। सिंपली अगर हम ये बात करें कि माउथ में क्या क्या प्रेजेंट है, ओरल कैविटी में कौन कौन से स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है जो कि एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट हो सकते हैं, तो आपको पता है माउथ में क्या होता है। मैंने कहा ओरल कैविटी माउथ में टंग प्रेजेंट होता है, जीवा है, ठीक है, जीवा के साथ साथ यहाँ पे टिथ प्रेजेंट होता है। और साथ साथ अगर ओरल कैविटी के बिल्कुल रूफ वाले पार्ट की बात करें, मुख गुहा के छत वाले भाग की बात करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं तालू। क्या कहते हैं उसे? इसे तालू कहा जाता है, पैलेट कहते हैं। तो पैलेट के बारे में भी हमें डिटेल में पढ़ना है। देखिए मैंने कहा बकल कैविटी में हम बेसिकली पढ़ते हैं क्या, मैंने कहा यहां पर टंग के बारे में पढ़ते हैं। किसके बारे में? यहां पर हम टंग के बारे में पढ़ते हैं, जिह्वा के बारे में पढ़ते हैं, साथ साथ तालू जिसे क्या कहते हैं, इसे पैलेट कहते हैं। क्या कहते हैं? पैलेट। हिंदी में क्या बोलते हैं इसे? इसे तालू कहा जाएगा। इसके बारे में पढ़ना है। साथ साथ ओरल कैविटी में और क्या प्रेजेंट होते हैं, मैंने कहा ओरल कैविटी में यहां पर तिथ भी प्रेजेंट होते हैं। तो तिथ के बारे में भी उसके डायग्राम, उसके स्ट्रक्चर, वर्टिकल सेक्शन, उसके डिफरेंट टाइप्स, उसके फंक्शन, इन सभी पॉइंट को यहां पे हमें क्या करना होता है, कवर करना होता है। मैंने कहा अब मैं दांत के बारे में भी आपको बताऊंगा, लेकिन किसी किसी पर्टिकुलर बुक में यह कहा जाता है कि बकल कैविटी में ऑब्वियस सी बात है यहां पर क्या प्रेजेंट होते हैं, मैंने कहा मुख गुहा में ही लार ग्रंथि प्रेजेंट होते हैं। तो किसी किसी बुक में क्या होता है कि बकल कैविटी में ही स्लाइवरी ग्लैंड्स के बारे में डिटेल मेंशन होता है, लेकिन मैं आपको स्लाइवरी ग्लैंड के बारे में किसमें पढ़ाऊंगा, जब हम इसी पर्टिकुलर डाइजेस्टिव सिस्टम का पाचक ग्रंथि जब पढ़ेंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, तो वहां पर हम स्लाइवरी ग्लैंड या फिर लार ग्रंथियों की बात करेंगे। हालांकि लार ग्रंथि ओरल कैविटी में ही कंसिडर किया जाता है, लेकिन हम इसे बिल्कुल एक डिफरेंट टॉपिक जो कि हम जब डाइजेस्टिव ग्लैंड पढ़ेंगे, पाचक ग्रंथि पढ़ेंगे, वहां मैं डिस्कस करने वाला हूं। ठीक है, अब देखिए हम यहां पे कंटिन्यू करने वाले हैं। हमने माउथ, फेरिंग्स, उसके पर्टिकुलर जो है पाथवे जो होता है ये एयर और फूड पार्टिकल्स के बीच में कॉमन पाथवे, इसके पार्ट्स के बारे में हमने क्या कर लिया है, डिस्कस कर लिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि एलिमेंट्री कैनाल का जो थर्ड पार्ट होता है वो क्या होता है। देखिए फेरिंग्स के बाद जो नेक्स्ट पार्ट होता है स्टूडेंट, इसे कहते हैं इसोफेगस। क्या कहेंगे इसे? इसे कहेंगे इसोफेगस। क्या कहा जाएगा? इसोफेगस कहा जाएगा। अब ये जो इसोफेगस है इसे हम क्या कहते हैं? इसोफेगस को कहते हैं हिंदी में ग्रासनाल। क्या कहेंगे? इसे कहते हैं ग्रासनाल, जो कि 25 सेंटीमीटर एक लंबा ट्यूब होता है, एक नलिका जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। अब इसोफेगस के बारे में भी हमें क्या करना है, डिटेल में स्टडी करना है। अब देखिए इसके बाद इसोफेगस के बाद जो स्ट्रक्चर है बेसिकली जहां से फूड जो है पास होते हैं, यहाँ पे देखिए ओरल कैविटी में फूड को इनटेक किया, ठीक है, भोजन को क्या किया हमने, ओरल कैविटी में इनटेक किया, ये फेरिंग्स के माध्यम से इसोफेगस तक पहुंच चुका है। अब ये जो इसोफेगस में पहुंचा हुआ भोज्य पदार्थ है, अब वो कहाँ पहुंचेगा? मैंने कहा इसोफेगस से ये डायरेक्टली जो है एलिमेंट्री कैनाल के नेक्स्ट पार्ट में पहुंच जाने वाला है। और ये जो नेक्स्ट पार्ट होता है इसोफेगस के बाद, ये हम पढ़ते हैं स्टमक के बारे में। किसके बारे में? स्टमक के बारे में पढ़ते हैं। स्टमक को क्या कहते हैं? स्टमक को कहा जाएगा आमाशय। अब देखिए आमाशय का भी डायग्राम हम देखेंगे, इसके अलग अलग पार्ट्स के बारे में अलग अलग मेंशन करेंगे। लेकिन यहाँ पे कौन कौन से पार्ट्स होते हैं इसके कुछ एक बेसिक पॉइंट हम यही डिस्कस कर लेते हैं, जिसके बारे में हमें क्या करना है, स्टडी करना है। देखिए यहाँ पे जनरली अगर हम ऑथेंटिक बुक की बात करते हैं तो स्टमक के फाइव पार्ट्स मेंशन होते हैं। कितने पार्ट्स? मैंने कहा यहाँ पे इसके फाइव पार्ट्स होते हैं। लेकिन लोअर क्लासेस पे जो भी बुक आप स्टडी करते हैं उसमें स्टमक के ओनली थ्री पार्ट्स के बारे में जो है स्टेटमेंट गिवन होता है। लेकिन स्पेशली हम यहाँ पे ह्यूमन फिजियो को at a peak level, advance level पढ़ने वाले हैं, इसीलिए यहाँ पे हम स्टमक के फाइव पार्ट्स के बारे में स्टडी करेंगे। कितने पार्ट्स के बारे में? फाइव पार्ट्स के बारे में। देखिए ये फाइव पार्ट्स कौन कौन से होते हैं। जो फर्स्ट पार्ट होता है ये क्या होता है? मैंने कहा इसे कहा जाएगा कार्डियक पार्ट। क्या कहते हैं इसे? इसे कार्डियक पार्ट कहेंगे फर्स्ट पार्ट को, ठीक है। अब देखिए इसी का जो सेकेंड पार्ट होता है इसे क्या कहते हैं? ये इसका फंडस या फंडिक वाला पार्ट होता है। क्या इसे हम या तो कह सकते हैं फंडस या फिर हम कह सकते हैं फंडिक, ठीक है। और ये फंडस वाला जो पार्ट होता है स्टमक का, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट कंसीडर किया जाता है स्टमक का। क्यों? क्योंकि इन फाइव पार्ट्स में से सबसे most important part of the stomach is considered as a fundus. Why we are going to tell it as a most important part of the stomach? Because there is a presence of some type of gland which are basically known as gastric gland, जिसमें गैस्ट्रिक ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं। इसी फंडस वाले पार्ट को हम क्या करेंगे, माइक्रोस्कोप से इसका सेक्शन कट करेंगे और ये देखेंगे आपको वहां पे बहुत सारे जो है गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है आपको दिखाई देंगे। तो just due to the presence of gastric gland, यहां पर गैस्ट्रिक ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए ये फंडस वाला पार्ट जो है दूसरे पार्ट के तुलना में स्टमक के सबसे महत्वपूर्ण समझा जाता है, ठीक है। सेकेंड पार्ट की बात कर लिया हमने, यहाँ पे थर्ड पार्ट की बात करते हैं। थर्ड पार्ट जो है इसका बॉडी वाला पार्ट होता है। क्या होता है? मैंने कहा स्टमक का बॉडी पार्ट, इसका काय वाला भाग होता है। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे बेसिकली फोर्थ पार्ट की बात करते हैं तो ये क्या होता है? ये होता है पाइलोरिक पार्ट। क्या मैंने कहा? पाइलोरिक पार्ट होता है। और ये जो पार्ट होता है, अगेन मैं इस फोर्थ पार्ट में ही क्या करता हूं, इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। पायरोलिक भी ये जो है बेसिकली टू पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। ये क्या क्या होता है? मैंने कहा देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट होता है इसे हम क्या कहेंगे, पायरोलिक एंट्रम कहते हैं। क्या कहते हैं? पायरोलिक एंट्रम कहा जाता है, ठीक है, जो कि हमारा फोर्थ पार्ट हो गया। लेकिन ये जो फिफ्थ पार्ट होता है इसे क्या कहते हैं? इसे स्टमक का पाइलोरिक केनाल कहते हैं। क्या कहते हैं? पाइलोरिक केनाल कहते हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो पाइलोरिक वाला जो पार्ट है, अगर ये लास्ट पार्ट है स्टमक का, तो ये लास्ट पार्ट ऑफ स्टमक ही first part of small intestine में क्या करेगा, ओपनिंग को शो करेगा। कहने का मतलब ये जो स्टमक आमाशय का अंतिम भाग है जिसे पायरोलिक कहते हैं, ये ही क्या करता है, ओपनिंग खुलता है किसमें, इसके नेक्स्ट वाले भाग में। और ये स्टमक के बाद जो यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल का अगला भाग होता है उसे छोटी आंत कहते हैं, ठीक है। तो ये पायरोलिक वाला पार्ट ही छोटी आंत में क्या होता है, ओपनिंग को शो करता है। तो हमने स्टमक के बारे में देखा, ठीक है, यहाँ पर cardiac, fundus, body, pyloric antrum और पायरोलिक कैनाल के बारे में देखा। अब हम पढ़ने वाले हैं कि स्टमक के बाद कौन सा पार्ट जो है यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल में हमें डिस्कस करना है। ये मैं आपको इस चैप्टर का एक समरी प्रोवाइड कर रहा हूँ, एक सीक्वेंस प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसी के बेसिस पे हम हर पॉइंट को डिस्कस करने वाले हैं। ये आपके लिए बेसिक पॉइंट है। आप यहाँ पे अलग अलग टाइप्स के टर्म्स के बारे में देख रहे हैं। पहले आपको टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए, अदरवाइज हम इसके बारे में डिटेल जब पढ़ेंगे तो बेसिकली उससे पहले आपको इन सभी शब्दों के बारे में मालूम होना चाहिए जिससे हमें डिटेल में स्टडी करना है। इसीलिए एक आपको एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के थ्रू एक टेबल, एक चार्ट प्रोवाइड कर रहा हूं जहां पे आप इन सभी शब्दों के बारे में सीख पाएं। देखिए स्टमक के बाद यहां पर हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट पार्ट जो होता है स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, स्टमक के बाद इसे स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन वाला जो पार्ट होता है बेसिकली इसे ही क्या कहते हैं, आप जानते हैं, इसे कहा जाएगा छोटी आंत। क्या कहेंगे इसे, इसे छोटी आंत या छोटी आंत कहा जाएगा, ठीक है। अब देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद जो फूड है वो बेसिकली कहां पहुंच जाते हैं, ये कहा जाएगा कि इन सभी एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स में से छोटी आंत जो है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भाग कंसीडर किया जाता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द डाइजेशन जो होता है, भोज्य पदार्थ का अधिकतम पाचन छोटी आंत में ही देखने को मिलता है। इसके बारे में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट पार्ट होता है, यहाँ पे भोजन जो है अब स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद किसमें आ जाएगा, मैंने कहा ये लार्ज इंटेस्टाइन में आ जाएगा। किसमें, मैंने कहा ये बड़ी आंत में प्रवेश करते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन में आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए लार्ज इंटेस्टाइन में आ तो जाते हैं, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं अब बड़ी आंत। क्या कहेंगे इसे, इसे हम कहते हैं बड़ी आंत कहेंगे, ठीक है। अब देखिए इसके सब पार्ट्स के बारे में हम वन बाय वन डिटेल में स्टडी करने वाले हैं कि यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन के कितने पार्ट्स होते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन के कितने पार्ट्स होते हैं। देखिए स्पेशली अगर हम यहाँ पे छोटी आंत के भाग के बारे में बात करें कितने पार्ट्स होते हैं, इसको मैं यहाँ ले रहा हूँ। देखिए इसका जो फर्स्ट पार्ट होता है छोटी आंत का, उसे हम कहते हैं ग्रहणी। क्या कहते हैं इसे, इसे ग्रहणी कहेंगे, या फिर इसे कहा जाता है डिओडिनम। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं डिओडिनम कहते हैं। और इसे हिंदी में क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहेंगे ग्रहणी, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे पाचक रस या फिर एंजाइम प्रेजेंट होते हैं जिसके बारे में हमें स्टडी करना होता है। छोटी आंत का जो प्रथम भाग है इसे हम कह रहे हैं डिओडिनम, ग्रहणी कहते हैं, ठीक है। और इसका जो नेक्स्ट पार्ट होता है स्टूडेंट, इसे क्या कहेंगे, डिओडिनम के बाद जो नेक्स्ट पार्ट होता है इसे कहा जाता है जेजुनम। क्या कहते हैं इसे, इसे जेजुनम कहते हैं। जेजुनम के बाद जो लास्ट पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं इलियम। क्या कहेंगे इसे? जेजुनम। यहाँ पे हो गया सेकेंड, सेकेंड पार्ट या फिर मिडिल पार्ट हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन का। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट होता है इसे कहते हैं इलियम। क्या कहेंगे इसे? इसे हम कहते हैं इलियम वाला पार्ट कहते हैं, ठीक है। अब ये छोटी आंत का जो लास्ट पार्ट है इलियम, यही बड़ी आंत के प्रथम भाग में क्या करेगा? ओपनिंग को शो करेगा। तो हमने यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन के थ्री पार्ट्स के बारे में देखा। अब मैं आपको बताने वाला हूं बड़ी आंत लार्ज इंटेस्टाइन के थ्री पार्ट्स के बारे में। और ये देखिए क्या क्या होते हैं। यहाँ पे हम अगर लार्ज इंटेस्टाइन के थ्री पार्ट्स की बात करें तो देखिए लार्ज इंटेस्टाइन का जो फर्स्ट पार्ट होता है स्टूडेंट, ये बेसिकली क्या होता है? मैंने कहा इसे कहते हैं सीकम। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है सीकम। क्या कहते हैं इसे? सीकम कहते हैं, ठीक है। आपको ये सारे टर्म्स इंग्लिश में ही लर्न करना है। There is no specific term that belong to the caecum, ठीक है। यहाँ पे इसका जो हिंदी का टर्म होता है ये जो है बेसिकली बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। आप इंग्लिश के टर्म में ही इस एनाटॉमी या फिर फिजियोलॉजी के वर्ड्स जो है ज़्यादा लॉन्ग टाइम के लिए लर्न कर सकते हैं। देखिए मैंने कहा यहाँ पर अगर बी पार्ट की बात करते हैं स्टूडेंट, मैंने कहा सीकम तो हो गया, सीकम के बाद क्या होता है? सीकम के बाद होता है कोलोन। क्या होता है? कोलोन पार्ट के बारे में पढ़ते हैं। कोलोन के बाद क्या होता है? कोलोन के बाद जो लास्ट पार्ट होता है इसे हम कहते हैं रेक्टम। क्या कहते हैं इसे? इसे रेक्टम कहते हैं। और रेक्टम पार्ट की बात करें तो इसे हिंदी में क्या कहते हैं? इसे मलाशय कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? मलाशय। जहां पे अनडाइजेस्टेड फूड, जो अपचित भोज्य पदार्थ होते हैं वो आ करके स्टोर हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं, उनका संग्रहण होता है, कलेक्शन होता है, एक्यूमुलेशन होता है, ठीक है। अब देखिए अगर यहाँ पे स्पेशली अब कोलोन पार्ट के भी सब पार्ट के बारे में बात करें, मैंने आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या बताया कि लार्ज इंटेस्टाइन थ्री पार्ट्स होते हैं, सीकम, कोलोन और रेक्टम, ठीक है। अब ये सीकम, कोलोन और रेक्टम तो पढ़ा, लेकिन इसका जो कोलोन वाला पार्ट होता है स्टूडेंट, बेसिकली इसके भी कितने पार्ट होते हैं, मैंने यहां पर इसको डिस्कस किया कि कोलोन वाले पार्ट के भी थ्री पार्ट्स होते हैं। अब देखिए ये पार्ट्स कौन-कौन से हैं, मैं आपको ये बताने वाला हूं। अगर यहाँ पे कोलोन वाले पार्ट के थ्री पार्ट्स की बात करें तो ये कौन-कौन से होते हैं। इसका जो फर्स्ट पार्ट होता है स्टूडेंट, इसे कहा जाएगा असेंडिंग कोलोन। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है असेंडिंग कोलोन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे कोलोन को मैंने सी से रिप्रेजेंट किया है। कोलोन के सेकेंड पार्ट को कहेंगे जो कि अनुप्रस्थ होता है, यहाँ पे 180 डिग्री एंगल फॉर्म करता है, इसे कहते हैं ट्रांसवर्स कोलोन। क्या कहेंगे इसे? इसे कहा जाएगा ट्रांसवर्स कोलोन कहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे ट्रांसवर्स कोलोन के बाद जो थर्ड पार्ट होता है इसे कहते हैं डिसेंडिंग कोलोन। क्या कहेंगे इसे? इसे कहा जाएगा डिसेंडिंग कोलोन कहा जाएगा, ठीक है। अभी देखिए, अभी इन सभी पार्ट को हम केवल एक चार्ट में देख रहे हैं।
अब जब ये सभी पार्ट को चार्ट में हम स्टडी कर लेंगे कंप्लीट, हम यहाँ पे डाइजेस्टिव ग्लैंड के बारे में भी देखेंगे, तो मैं आपको यहाँ पे जो भी टर्म्स बताए हैं उसको हम एक डायग्राम में, जो कि ह्यूमन के डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम होता है, उसमें हम इन सभी पार्ट को लेबल करेंगे, मेंशन करेंगे, ठीक है। तब आप ये समझ पाएंगे कि आखिर ये सारे पार्ट कहाँ पे लोकेट होते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने ये बात की, लेकिन आप ये जानते हैं कि यहाँ पे सिक्स पार्ट हो गया लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन से जो भी यहाँ पे फूड पार्टिकल, जो वेस्ट मटेरियल होता है, वो बेसिकली रेक्टम में पहुंच गया, लेकिन rectum is the last part of the large intestine. अब देखिए यहाँ पर रेक्टम जो है ओपनिंग शो करता है किसमें, मैंने कहा ओपनिंग शो करेगा एनल केनाल में। किसमें, मैंने कहा ये एनल केनाल में ओपनिंग शो करेगा। और ये जो एनल केनाल होता है स्टूडेंट, बेसिकली ये गुदा मार्ग में, एनस में क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। अब देखिए एनल कैनाल जो है ओपनिंग शो कर रहे हैं किसमें, गुदा मार्ग में कर रहे हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम एनस कहते हैं, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको अभी आपको एक पॉइंट प्रोवाइड किया कि ये जो एलिमेंट्री कैनाल है, आहार नाल जो होता है, वो कहां से कहां तक के ऑर्गन हम की बात करते हैं। मैंने कहा माउथ से लेकर के एनस तक के जो पार्ट होते हैं उसे हमने कहा एलिमेंट्री कैनाल। तो इस चार्ट के माध्यम से आपने समझा कि माउथ से लेकर के एनस तक के जो भी पार्ट है यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरे क्या हैं, ये एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स होते हैं, ठीक है। Now we are going to discuss about digestive gland, but before studying the digestive gland I am going to provide you one more concept which is basically related with the origin of the human digestive system. ये क्या है, देखिए मैं आपको क्या बोला, मैंने आपको कहा कि अब हम एक कंसेप्ट देखने वाले हैं जो कि ये किस तरह से ओरिजिन शो करता है ह्यूमन का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, इसकी उत्पत्ति हम किस प्रकार से कंसीडर करते हैं, मैं आपको ये बताने वाला हूं। देखिए अगर हम यहाँ पे बात करें ह्यूमन के डाइजेस्टिव सिस्टम की स्टूडेंट, तो बेसिकली ये कहते हैं ये उत्पत्ति के आधार पर कैसे होते हैं, तो यहाँ पे कहा जाएगा ये उत्पत्ति के आधार पे on the basis of origin it is a ecto endodermal. कैसे होते हैं ये, एक्टो एंडोडर्मल होते हैं। मतलब कहने का मीनिंग ये है कि अब जो इसकी उत्पत्ति है वो एक्टोडर्म से भी पॉसिबल है, साथ साथ इसकी उत्पत्ति किससे पॉसिबल है, एंडोडर्म से भी पॉसिबल है। तो due to the showing the origin, ये बेसिकली ये जो है दोनों ही लेयर से ओरिजिन को शो करते हैं, उत्पत्ति को दर्शाते हैं, इसीलिए हम कह सकते हैं यहाँ पे एक्टोडर्म से भी ओरिजिन हो रहा है, एंडोडर्म से भी हो रहा है। अब हम देखते हैं basically first of all point ये है कि एक्टोडर्म से किस पर्टिकुलर पार्ट का क्या होता है, ओरिजिन होता है, ठीक है। अब देखिए एक्टोडर्म से जिस पर्टिकुलर पार्ट का ओरिजिन होता है इसमें हम क्या कंसीडर करते हैं, इसमें अगर हम बात करें माउथ से, ठीक है, कहां से? मैंने कहा माउथ से लेकर के बेसिकली हार्ड पैलेट, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको एक जो है बताया हुआ है, माउथ में ही हम पढ़ते हैं किसके बारे में, पैलेट मतलब तालू के बारे में। और इसके भी थ्री पार्ट्स होते हैं जिसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो मैंने कहा इसका जो एक पार्ट होता है, इसका जो प्रथम भाग होता है इसे कहते हैं हार्ड पैलेट, कठोर तालु कहते हैं। अब देखिए तो माउथ से लेकर के हार्ड पैलेट, माउथ से लेकर के कठोर तालु जो है उस तक उस तक का जो पार्ट होता है, मैंने कहा माउथ से लेकर के हार्ड पैलेट तक का जो पार्ट होता है उसकी उत्पत्ति कैसे होती है, मैंने कहा एक्टोडर्म से। लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहा जाएगा कि एनल कैनाल से लेकर के एनस तक, ठीक है। मैंने क्या कहा कि एनल कैनाल से लेकर के एनल कैनाल से लेकर के एनस तक, एनल कैनाल से लेकर के एनस तक जो भी पार्ट होते हैं स्टूडेंट, बेसिकली इसे क्या कहा जाएगा, इसे कहा जाएगा कि इसकी उत्पत्ति एक्टोडर्म से माना जाता है, ठीक है। अब देखिए मैं अब आपको प्रोवाइड करने वाला हूं concept that is basically belong with the endodermal origin. हमने यहाँ पे एक्टोडर्म से किस पार्ट का ओरिजिन होता है इसके बारे में डिटेल में देखा। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि Human Digestive System का ओरिजिन बेसिकली अगर ये एंडोडर्म से होता है तो आखिर वो कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं जो कि यहाँ पे एंडोडर्मल ओरिजिन को रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए यहाँ पे एंडोडर्मल ओरिजिन कौन शो करता है, मैंने कहा यहाँ पे हम बेसिकली किसकी बात करें, सॉफ्ट पैलेट, मतलब जो यहाँ पे बिल्कुल सॉफ्ट कोमल तालू की बात करते हैं, तो सॉफ्ट पैलेट से लेकर के कहां तक का पार्ट, मैंने कहा रेक्टम तक का पार्ट, मलाशय तक का पार्ट जो होता है वो ओरिजिन के बेसिस पे एंडोडर्म से होता है उसका ओरिजिन। ये कैसे होते हैं, ये एंडोडर्मल ओरिजिन को शो करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पे मैंने आपको इसके ओरिजिन के बारे में बताया कि इसका ओरिजिन जो है एक्टो एंडोडर्मल होता है, एंडोडर्म से भी होता है, एक्टोडर्म से होता है, ठीक है। इसे स्टडी करने के बाद now I am going to discuss you about different type of digestive gland. अगर यहाँ पे डाइजेस्टिव ग्लैंड पाचक ग्रंथियों की बात करते हैं, आपको पता है कि पाचक ग्रंथियों के जो भी सिक्रेशंस होते हैं वो फूड के डाइजेशन में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब देखिए यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम में हम फर्स्ट ऑफ ऑल किसके बारे में करेंगे स्टडी, मैं आपको फर्स्ट टाइप का डाइजेस्टिव सिस्टम बताऊंगा जो कि क्या होता है, इसे कहते हैं लीवर। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं लीवर, ठीक है। हम यहाँ पे लीवर या फिर यकृत के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में, लीवर या फिर इसे क्या कहते हैं, यकृत कहते हैं। मैं आपको फर्स्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड होता है ये, जिसके बारे में हमें पढ़ना है। लीवर के बाद जो नेक्स्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड हम स्टडी करेंगे तो ये होता है पैनक्रियास। किसके बारे में पढ़ेंगे हम यहाँ पे, पैनक्रियास के बारे में क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। पैनक्रियास को क्या कहा जाता है, इसे हम कहते हैं अग्नाशय। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाएगा अग्नाशय। इसके बारे में भी हमें डिटेल में स्टडी करना है, ठीक है। अब देखिए लीवर हमने डिस्कस किया, पैनक्रियास के बारे में डिस्कस किया, यहाँ पे अब हम बात करते हैं स्लाइवरी ग्लैंड की। किसकी बात करने वाले हैं यहाँ पे हम, बेसिकली स्लाइवरी ग्लैंड्स की बात करें या फिर इसी को क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसी को हम कहते हैं लार ग्रंथि। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है लार ग्रंथि कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम डिफरेंट टाइप्स के स्लाइवरी ग्लैंड्स के बारे में भी स्टडी करेंगे। इसके बाद देखिए स्लाइवरी ग्लैंड के बाद पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि स्लाइवरी ग्लैंड जो है वो कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। देखिए अगर हम यहाँ पे टाइप्स से पहले नंबर की बात करें तो स्लाइवरी ग्लैंड जो है वो थ्री पेयर्स होते हैं। कितने होते हैं? मैंने कहा ये थ्री पेयर्स होते हैं, तीन जोड़ी होते हैं। अब हम सीधे टाइप्स की ओर बढ़ते हैं। स्लाइवरी ग्लैंड जो है थ्री टाइप्स के होते हैं। हर टाइप जो है उनका नंबर कितना होता है? मैंने कहा हर पर्टिकुलर टाइप्स का जो नंबर होता है, पार्ट का नंबर होता है, वो वन पेयर में होते हैं। यहाँ पे three pairs of salivary gland, लार ग्रंथियों के बारे में बात करेंगे, जिसमें फर्स्ट पार्ट में आपको क्या बताऊंगा, फर्स्ट पार्ट के बारे में हम डिस्कस करेंगे, उसे क्या कहा जाएगा, इसे हम कहते हैं पैरोटिड। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं पैरोटिड स्लाइवरी ग्लैंड। क्या कहेंगे? Parotid salivary gland. Salivary gland को मैंने यहाँ पे एस जी से रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट स्लाइवरी ग्लैंड है ये क्या है? मैंने कहा इसे हम पढ़ेंगे सब मैक्सिलरी। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है सब मैक्सिलरी। क्या कहते हैं? सब मैक्सिलरी। इसी सब मैक्सिलरी को हम और क्या कह सकते हैं? इसे ही कहा जाता है सब मैंडिब्यूलर। क्या कहेंगे इसे? सब मैंडिब्यूलर स्लाइवरी ग्लैंड कहेंगे। यहाँ पे टू टाइप्स के बारे में मैंने आपको बताया, जिसे हमें डिटेल में क्या करना है, स्टडी करना है। ये देखिए पैरोटिड स्लाइवरी ग्लैंड, उसके बाद मैंने सेकेंड टाइप के बारे में बताया सब मैक्सिलरी और सब मैंडिब्यूलर स्लाइवरी ग्लैंड। और जो थर्ड टाइप होता है स्टूडेंट, बेसिकली अगर इसकी बात करें, अगर थर्ड टाइप की बात करें तो ये क्या होता है? मैंने कहा हम यहाँ पे स्टडी करेंगे किसके बारे में, बेसिकली हम यहाँ पे थर्ड टाइप जो होता है इसे कहते हैं क्या, इसे कहते हैं सबलिंगुअल। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है सबलिंगुअल स्लाइवरी ग्लैंड। क्या कहेंगे? सबलिंगुअल स्लाइवरी ग्लैंड कहेंगे, ठीक है। तो देखिए स्लाइवरी ग्लैंड के बारे में हमने उसके टाइप्स के बारे में देखा, और मैंने आपको ये भी बोला कि हर स्लाइवरी ग्लैंड जो है वो कितने होते हैं, ये भी वन पेयर है, ये भी क्या है, वन पेयर है, और बेसिकली ये जो है ये भी क्या है, वन पेयर है। इस तरह से यहाँ पे three pairs of salivary gland क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। देखिए अब मैं आपको थ्री टाइप्स के डाइजेस्टिव ग्लैंड जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट डाइजेस्टिव ग्लैंड होते हैं उसके बारे में बताया। लेकिन इन तीनों ही प्रकार के साथ साथ यहाँ पे डाइजेस्टिव ग्लैंड हम एक और टाइप के डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करते हैं। ये बेसिकली क्या होता है, यहाँ पे हम स्टडी करते हैं फोर टाइप को, जिसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड। क्या कहते हैं इसे? यहाँ पे देखिए डाइजेस्टिव ग्लैंड में ही मैं आपको बताने वाला हूँ जो है फोर टाइप का जो पाचक ग्रंथि है इसे कहा जाता है स्टूडेंट गैस्ट्रिक ग्लैंड। क्या कहते हैं? गैस्ट्रिक ग्लैंड कहते हैं। और ये जो गैस्ट्रिक ग्लैंड है इसके बारे में मैंने अभी आपको एक कंसेप्ट प्रोवाइड किया था कि जब हमने स्टमक के बारे में देखा था तो स्टमक का कौन सा पार्ट, स्टमक का जो सेकेंड पार्ट होता है इसे क्या कहते हैं, फंडस कहते हैं, या फिर इसे क्या कहते हैं, फंडिक पार्ट कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, फंडस या फंडिक पार्ट कहते हैं। वहां पर ये जो गैस्ट्रिक ग्लैंड है, जठर ग्रंथि जो है, क्या होते हैं, बेसिकली प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसके बारे में हमें स्टडी करना है। और लास्ट जो डाइजेस्टिव ग्लैंड हम पढ़ेंगे वो बेसिकली क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं इंटेस्टाइनल ग्लैंड। क्या कहते हैं इसे, कहते हैं इंटेस्टाइनल ग्लैंड कहा जाएगा। इंटेस्टाइनल ग्लैंड को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं आंत्रीय ग्रंथि, ठीक है, जो इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब यहाँ पे इसके टाइप्स के बारे में बात कर लें कि यहाँ पे इंटेस्टाइनल ग्लैंड में कौन-कौन से टाइप्स के बारे में हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। देखिए अगर यहाँ पे फर्स्ट टाइप की बात करें तो यहाँ पे एक इंटेस्टाइनल ग्लैंड के बारे में हमें स्टडी करना होगा। इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं ब्रनर्स ग्लैंड या ब्रूनर्स की ग्रंथि कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, इसे ब्रनर ग्लैंड या फिर ब्रूनर ग्लैंड्स कहते हैं, ठीक है, जो कि इंटेस्टाइनल ग्लैंड में हमें स्टडी करना होता है। ब्रनर्स ग्लैंड के साथ साथ हमें यहाँ पे किसके बारे में स्टडी करना है, यहाँ पे एक और ग्लैंड है जिसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहते हैं पेयर्स पैचेज। क्या कहते हैं इसे, इसे कहेंगे पेयर्स पैचेज कहते हैं। तो ये पेयर्स पैचेज के बारे में भी हमें क्या करना है, डिटेल में स्टडी करना है। तो यहाँ पे टू टाइप्स के इंटेस्टाइनल ग्लैंड के बारे में मैंने आपको बताया। ब्रनर्स ग्लैंड के साथ साथ हमने पेयर्स पैचेज के बारे में डिस्कस किया। अगर यहाँ पे सी मतलब third type of intestinal gland की बात करें, इसे क्या कहा जाएगा स्टूडेंट, बेसिकली इसे कहा जाता है क्या, इसे कहते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लीबरकुहन। क्या कहते हैं इसे, कहा जाएगा crypts of Lieberkuhn, crypts of Lieberkuhn कहते हैं। देखिए यहाँ पे वन मोर टाइम मैं रिवाइज करवा दूं कि हमने क्या क्या देखा। डाइजेस्टिव ग्लैंड में मैंने आपको क्या क्या बताया। बेसिकली फर्स्ट टाइप का ग्लैंड बताया था, दैट वाज लीवर। क्या था वो, यहाँ पे हम देखते हैं अगेन, यहाँ पे फर्स्ट टाइप का जो डाइजेस्टिव ग्लैंड होता है वो होता है लीवर, ठीक है। ये देखिए लीवर की स्पेशली अगर बात करें तो लीवर के बारे में क्या कहते हैं, ये जो है लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड है। क्या है ये, मैंने कहा ये लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड है। लेकिन अगर अग्नाशय की बात करें तो अग्नाशय के लिए कहा जाएगा इट इज अ सेकेंड, ठीक है, ये सेकेंड लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड है, ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड मतलब द्वितीय सबसे बड़ी प्रकार के पाचक ग्रंथि इसे कंसीडर किया जाता है। यहाँ पे अगर सलाइवरी ग्लैंड या फिर लार ग्रंथि की बात करें तो इसके थ्री टाइप्स के बारे में मैंने आपको बताया। हमने पढ़ा यहाँ पे पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड के बारे में एज वेल एज सब मैक्सिलरी और सब मैंडिबुलर, जिनका नंबर कितना होता है, वन पेयर होता है। इसके साथ साथ लास्ट पार्ट के बारे में बताया आपको, जो कि क्या होते हैं, सबलिंगुअल होते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे फोर्थ टाइप के डाइजेस्टिव ग्लैंड के बारे में स्टडी करें तो इसे क्या कहते हैं, इसे गैस्ट्रिक ग्लैंड कहते हैं। गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है फंडस या फंडिक वाले पार्ट में प्रेजेंट होता है। और लास्ट जो डाइजेस्टिव ग्लैंड होता है स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं इंटेस्टाइनल ग्लैंड। क्या कहेंगे इसे, इसे इंटेस्टाइनल ग्लैंड कहेंगे। और ये जो इंटेस्टाइनल ग्लैंड होते हैं इसमें हमें थ्री टाइप्स के ग्लैंड के बारे में क्या करना है, स्टडी करना है। ये कौन कौन से होते हैं, ब्रनर्स ग्लैंड, हम पढ़ेंगे यहाँ पे पेयर्स पैचेस के बारे में, यहाँ पर हम क्रिप्ट्स ऑफ लीवर कुहन के बारे में भी क्या करेंगे, स्टडी करेंगे, ठीक है। अब देखिए हमने यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल से एसोसिएटेड जो भी पार्ट्स थे, जो भी ऑर्गन्स थे, उसके बारे में वन बाय वन डिस्कस किए। अब इस पर्टिकुलर चार्ट में, इस डायग्राम के थ्रू जो है, इसे पर्टिकुलर एक डायग्राम के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे कि ये सारे पार्ट ह्यूमन के बॉडी में किस जगह लोकेट होते हैं, ठीक है। Then I am going to discuss you with a proper diagram of a human digestive system, कि Human Digestive System जो है उसका एक डायग्राम हम देखने वाले हैं और उस पर्टिकुलर डायग्राम में हम वन बाय वन क्या करेंगे, इसके हर पार्ट को मेंशन करेंगे, ठीक है। देखिए अगर हम यहाँ पे स्पेशली डायग्राम की बात करते हैं स्टूडेंट, देखिए आपको ये जो डायग्राम दिखाई दे रहा है ये है किसका, मैंने कहा ये ह्यूमन के डाइजेस्टिव सिस्टम, मानव के पाचन तंत्र को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हर एक पार्ट को वन बाय वन लेबल करते हैं। यहाँ पे अगर फर्स्ट पार्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पर इस पार्ट की बात करते हैं, देखिए यहाँ पर ये वाला जो पार्ट होता है इसे क्या कहते हैं, ये वाला पार्ट, इसे क्या कहेंगे, इस वाले पार्ट को हम कहते हैं यहाँ पे माउथ या फिर ओरल कैविटी। क्या कहते हैं इसे, बेसिकली माउथ वाले पार्ट में ही आप जानते हैं हम क्या पढ़ते हैं, माउथ वाले पार्ट में ही हम किसके बारे में पढ़ते हैं, यहाँ पे ओरल कैविटी के बारे में पढ़ते हैं। किसके बारे में, ओरल कैविटी। तो हम यहाँ पे माउथ और ओरल कैविटी की बात कर रहे हैं, साथ साथ माउथ और ओरल कैविटी के साथ साथ इसे और क्या कह सकते हैं, आप जानते हैं इसे ही कहा जाएगा बकल कैविटी, जिसके बारे में मैंने अभी आपको जो है बताया था। हमने यहाँ पे डायग्राम में स्टडी किया कि आखिर ये बकल कैविटी ओरल कैविटी कहाँ प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए बकल कैविटी ओरल कैविटी के नीचे इस पर्टिकुलर पार्ट की बात करते हैं स्टूडेंट, मैंने कहा ये पार्ट जो होता है बेसिकली यहाँ पर समवेयर अराउंड यहाँ पर बात करें तो इस पार्ट को क्या कहा जाएगा, इस पार्ट को कहते हैं फेरिंग्स। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाएगा फेरिंग्स कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं ग्रसनी। क्या कहते हैं इसे, ग्रसनी वाला पार्ट कहते हैं, ठीक है। तो हमने फेरिंग्स को यहाँ पे लेबल किया, हमने यहाँ पे ग्रसनी वाले पार्ट को भी लेबल कर लिया है। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट पर्टिकुलर पार्ट। यहाँ पे आप जानते हैं माउथ में ही क्या प्रेजेंट होते हैं, माउथ में ही स्लाइवरी ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, ओरल कैविटी में ही लार ग्रंथि पाया जाता है। यहाँ पे ये जो लार ग्रंथि आपको दिख रहा है जो कि ईयर के पास में है, कान के पास में है, तो ये बेसिकली क्या कहलाते हैं, इस स्लाइवरी ग्लैंड को हम कहते हैं पैरोटिड। क्या कहते हैं इसे, इसे पैरोटिड स्लाइवरी ग्लैंड कहते हैं। यहाँ मैंने स्लाइवरी ग्लैंड को एस जी से रिप्रेजेंट कर दिया, लार ग्रंथि, ठीक है, जो कि ईयर के पास होते हैं। ये क्या है, मैंने कहा ये जो आपको इस डायग्राम में पर्टिकुलर ये पार्ट दिखाई दे रहा है, ये क्या होता है, पैरोटिड। पैरोटिड के लिए ही हम कहते हैं ये कहाँ पे लोकेट होता है, it is just located near the ear, ये कान के पास होते हैं लोकेट, ठीक है। मैंने कहा ये लोकेटेड नियर जो है ये कान के पास जो है क्या है, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मैं लिखा लोकेटेड नियर ईयर, ठीक है। अब देखिए इसी पर्टिकुलर पार्ट को और हम ज्यादा कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। यहाँ पर हमने one type of first type of salivary gland को इस डायग्राम में लेबल किया। अब देखिए पर्टिकुलर इस पार्ट की अगर बात करते हैं स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, जनरली इस पार्ट को हम कहते हैं ये कहाँ प्रेजेंट है, ये जो है टंग के नीचे प्रेजेंट है, या फिर बेसिकली हम ये कह सकते हैं टंग के नीचे प्रेजेंट है, या फिर समवेयर अराउंड जो है जॉ के पास, जबड़े के पास पाए जाते हैं। इसीलिए इसे क्या कहेंगे, इसे बेसिकली हम कहते हैं सब मैक्सिलरी। क्या कहेंगे इसे, इसे हम कहेंगे सब मैक्सिलरी सलाइवरी ग्लैंड कहेंगे। और यहाँ पे इस पर्टिकुलर पार्ट को और ज़्यादा लेबल किया जाए तो यहीं पर ही समवेयर अराउंड यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, सब लिंगुअल, जो कि थर्ड टाइप का जो ग्लैंड होता है, सलाइवरी ग्लैंड होता है, ये क्या होता है यहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो सब लिंगुअल सलाइवरी ग्लैंड भी क्या होते हैं यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। अब देखिए हमने ओरल कैविटी से और उसके आसपास के जो भी पर्टिकुलर ऑर्गन होते हैं एलिमेंट्री कैनाल के, उसके बारे में डिस्कस किया। अब यहाँ पे ये जो फेरिंग्स वाला पार्ट है वहां से फूड पार्टिकल, ये जो आपको एक पर्टिकुलर एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है जिसका लेंथ जो है 25 सेंटीमीटर मेजर किया जाता है, ये ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है इसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहा जाएगा इसोफेगस। क्या कहते हैं इसे, इसे इसोफेगस कहते हैं। हिंदी में क्या कहा जाएगा, इसे हम ग्रास नाल कहते हैं। हमने जो भी पर्टिकुलर एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स के बारे में उस प्रीवियस चार्ट में देखा था उसी को मैं डायग्राम में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि यह एक्चुअली में है कहां पे लोकेट। ठीक है, हमने यहाँ पे इसोफेगस की बात कर ली है। इसोफेगस आपको पता है किसमें ओपनिंग शो करता है, तो मैंने कहा ये जो आपको एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है बेसिकली ये ओपनिंग शो करता है इस वाले पार्ट में। ठीक है, और ये वाला जो पार्ट होता है, ये वाला जो पार्ट होता है यहाँ पे, इसको क्या कहते हैं, इस वाले पार्ट को हम कहते हैं यहाँ पे जो कि जे शेप होता है। ठीक है, जे शेप होता है, मस्क्यूलर बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है, पेशीय थैलीनुमा जो संरचना है, इसे हम कहते हैं स्टमक। क्या है ये, मैंने कहा ये स्टमक वाला पार्ट है। ठीक है, स्टमक या फिर इसे हम कह सकते हैं आमाशय। ठीक है, तो ये आमाशय वाले भाग में ओपनिंग को शो कर रहे हैं इस डायग्राम में। इसके बाद देखिए ये आमाशय का जो ये वाला पार्ट होता है, इसका जो फर्स्ट पार्ट होता है यहाँ पर बेसिकली इस पार्ट की बात करते हैं तो स्टूडेंट इसको क्या कहते हैं, ये इसका आमाशय का फर्स्ट पार्ट है जिसे हमने कहा कार्डियक पार्ट। क्या कहा, कार्डियक पार्ट बोला। ठीक है, और ये जो है यहाँ यहाँ जो आप देख रहे हैं कि ये स्टमक का कौन सा पार्ट है, मैंने कहा ये जो है स्टमक का बेसिकली लास्ट पार्ट होता है और इसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहते हैं पायरोलिक पार्ट। क्या कहते हैं इसे, पायरोलिक पार्ट कहते हैं। ठीक है, तो ये पायरोलिक पार्ट ही अब आगे किसमें ओपनिंग शो करता है, मैंने कहा ये पायरोलिक पार्ट जो है अब आगे ओपनिंग शो करेगा स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट डिओडिनम में। ठीक है, लेकिन डिओडिनम को पढ़ने से पहले आपको यहाँ पर डाइजेस्टिव ग्लैंड दिखाई दे रहे हैं। देखिए मैंने कहा अगर इस पर्टिकुलर डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करें जो कि आपको यहाँ पे रेड मार्क दिख रहा है, ये क्या होते हैं, मैंने कहा यहाँ पर इस पर्टिकुलर डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करें जो इस डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है, ये बेसिकली क्या है, मैंने कहा ये है लीवर। क्या है ये? लीवर होता है, ठीक है। यहाँ पर भी इसके टू लोब्स होते हैं, लेफ्ट लोब और राइट लोब होते हैं इस तरह से, ठीक है। मैंने कहा टू लोब्स होते हैं, लेफ्ट लोब और राइट लोब होता है, ठीक है। तो मैंने कहा इस बेसिस पे ये जो लीवर होते हैं वो क्या होते हैं, बाइलोब्ड डाइजेस्टिव ग्लैंड होता है और फर्स्ट लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड होता है, ठीक है। अब देखिए इतने सारे पार्ट को मैंने यहाँ पे इस डायग्राम में लेबल किया। यहाँ पे देखिए इसी लीवर, लीवर की बात करते हैं तो लीवर का प्राइमरी वर्क क्या होता है? लीवर का प्राइमरी वर्क, इसका प्राथमिक कार्य जो होता है यहाँ पर बाइल का फॉर्मेशन होता है। किसका? मैंने कहा बाइल का, पित्त का जो है निर्माण जो है क्या होता है बेसिकली यहाँ पे लीवर में होता है। लेकिन इसका सिक्रेशन जैसे ही होगा, ठीक है, निर्माण के बाद सिक्रेशन होता है, स्त्रवण होता है, और ये जो स्रावित जो बाइल होते हैं वो पर्टिकुलर जिस स्ट्रक्चर में आकर के संग्रहित हो जाते हैं, एक्यूमुलेट होते हैं, कलेक्ट होते हैं, उसको क्या कहते हैं? तो देखिए इस पर्टिकुलर डायग्राम में आपको ये जो पार्ट दिख रहा है इसे क्या कहते हैं, इसे इसे हम कहते हैं गॉल ब्लेडर। ये क्या है, ये वाला जो पार्ट होता है इसे गॉल ब्लेडर कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? Gall bladder. गॉल ब्लेडर को क्या कहते हैं, यहाँ पे इसको पित्ताशय कहा जाएगा। क्या कहते हैं इसे? इसे पित्ताशय कहते हैं, जहां पे पित्त का संग्रह होता है। 45 टू 50 ml कंसंट्रेटेड बाइल यहाँ पे स्टोर हो जाते हैं, ठीक है। और इसी पर्टिकुलर गॉल ब्लेडर का जो एक डक्ट होगा, जिसे हम आने वाले टॉपिक्स में इसके पर्टिकुलर हर एक पार्ट के डायग्राम को अलग अलग मेंशन करेंगे। यहाँ पे गॉल ब्लेडर और ये जो लीवर का पार्ट है, इन दोनों ही बेसिक पार्ट को इंटरकनेक्शन के साथ साथ एक डायग्राम बताऊंगा आप में। तो बेसिकली ये ये जो यहाँ पे गॉल ब्लेडर है, यहाँ पे ये जो डक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ये जो डक्ट है बेसिकली इस डक्ट को कहते हैं सिस्टिक डक्ट। क्या कहते हैं? सिस्टिक डक्ट कहते हैं, जहां पे ये जो संग्रहित बाइल होते हैं ये इसी सिस्टिक डक्ट के माध्यम से पित्ताशय से कहां पहुंचेंगे, ग्रहणी वाले भाग की तरफ, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट होता है, ठीक है। देखिए मैंने कहा ये पार्ट तो हमने स्टडी कर लिया, यहाँ पे हमने लीवर देखा, गॉल ब्लेडर देख लिया, यहाँ पर स्टमक और पायरोलिक पार्ट ऑफ स्टमक की बात कर लिए। यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है बेसिकली ये जो यहाँ पे एक ग्रंथिल भाग जो आपको दिख रहा है बेसिकली ये क्या होता है, ये जो मैं पार्ट बनाया हूँ यहाँ पे लेबल कर दिया है ब्लू मार्क से, बेसिकली ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये इसमें पाए जाने वाला पेनक्रियास है, ठीक है। यहाँ पे सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड कहते हैं, अग्नाशय जिसे कहा जाता है, ठीक है। मैंने कहा यहाँ पर ये बोला कि ये कौन सा पार्ट है, ये इसका अग्नाशय वाला भाग है, पेनक्रियाज वाला पार्ट है, ठीक है। अब देखिए पेनक्रियाज वाला पार्ट हो गया। अब यहाँ पे हम बात करते हैं इंटेस्टाइन वाले पार्ट की। इंटेस्टाइन वाले पार्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पे ये जो क्वाइलिंग शो करते हुए, कुंडलन को दर्शाते हुए जितने भी पार्ट्स आपको दिख रहे हैं, बेसिकली ये जो पार्ट्स मैंने आपको लेबल किया है ये क्या है, ये इसके स्मॉल इंटेस्टाइन जिसे मैंने यहाँ पे एस आई से रिप्रेजेंट कर दिया, छोटी आंत को प्रदर्शित करता है। और इसके सभी तरह के जो पार्ट्स होते हैं इसके बारे में आपको पता है। इसका फर्स्ट पार्ट ड्यूोडेनम होता है, सेकंड पार्ट जेजुनम है और थर्ड पार्ट क्या होता है, इलियम होता है। तो यहाँ पर इस तरह से कॉइलिंग प्रेजेंट होता है। अब ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन का जो लास्ट पार्ट इलियम है, ये ओपनिंग शो किसमें करेगा? मैंने कहा देखिए यहाँ पर ये जो पार्ट होता है इस पर्टिकुलर एरिया में जो ये स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं सीकम। क्या कहते हैं इसे? इसे सीकम कहते हैं। और ये जो सीकम होता है वो क्या होता है? मैंने कहा सीकम जो है ये first part of large intestine होता है। क्या होता है? First part of large intestine. यहाँ पे मैंने एल आई से रिप्रेजेंट कर दिया है। तो मैंने देखा कि यहाँ पर जो स्मॉल इंटेस्टाइन जो है उसका लास्ट पार्ट जिसे हम क्या कहते हैं, इलियम कहते हैं, ये बड़ी आंत के प्रथम भाग सीकम में क्या हो जा रहे हैं, ओपन हो जा रहे हैं। ठीक है, अब देखिए सीकम के बाद हम second part of large intestine की बात करते हैं। तो ये जो आपको ये पार्ट आपको दिख रहा है ये क्या है, इसका कोलोन पार्ट है। क्या है? मैंने कहा ये सेकेंड पार्ट होता है जिसे क्या कहते हैं, कोलोन कहते हैं। ठीक है, तो ये कोलोन वाला पार्ट हो गया और ये ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ये भी इसका कोलोन का पार्ट हो गया। अगर मैंने अभी मैंने आपको थोड़ी ही देर पहले एक कंसेप्ट प्रोवाइड किया था कि कोलोन के भी हम थ्री पार्ट्स के बारे में स्टडी करते हैं। ठीक है, तो देखिए इस पर्टिकुलर पार्ट की बात करें तो मैंने कहा ये पार्ट जो है ये क्या है, मैंने कहा ये जो है इसका कोलोन वाला पार्ट है। लेकिन कोलोन में भी कौन सा कोलोन है, मैंने कहा इस कोलोन को हम कहते हैं असेंडिंग कोलोन। क्या कहेंगे इसे? इसे कहते हैं, ये बड़ी आंत का भाग तो है लेकिन यहाँ पे असेंडिंग कोलोन कहेंगे। तो यहाँ पे ये इसे कह दिया मैंने, ये कोलोन का असेंडिंग पार्ट होता है। ये असेंडिंग पार्ट बाद में ये जो आपको 180 डिग्री पे जो यहाँ पे स्पीड फैला हुआ भाग दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं ट्रांसवर्स कोलोन। क्या कहते हैं इसे? इसे बेसिकली कहा जाएगा, ये जो पार्ट होता है इसे हमने कह दिया ये कौन सा पार्ट है, ये इसका कोलोन का भी ट्रांसवर्स पार्ट होता है। कौन सा? ट्रांसवर्स कोलोन होता है। और ये ट्रांसवर्स कोलोन फाइनली यहाँ पे डिसेंड होते हैं, नीचे की तरफ डाउनवर्ड मूवमेंट शो करते हैं। और ये पार्ट जो है आपको दिखाई दे रहा है तो इसे क्या कहेंगे, इसे बेसिकली अब कहेंगे डिसेंडिंग कोलोन। क्या कहेंगे इसे? इसे कहा जाता है, ये थर्ड पार्ट जो होता है कोलोन का होता है जिसे क्या कहते हैं, डिसेंडिंग कोलोन कहते हैं। हालांकि कोलोन लार्ज इंटेस्टाइन का सेकेंड पार्ट है और यहाँ पे कोलोन के भी थ्री पार्ट्स के बारे में हमने क्या किया है, डिस्कस किया है। अब देखिए ये जो लास्ट पार्ट होता है डिसेंडिंग कोलोन, कोलोन का, वो किसमें ओपनिंग शो करता है? मैंने कहा ये जो आपको फैला हुआ स्वेलोइंग पार्ट आपको दिख रहा है इसी पर्टिकुलर पार्ट को हम कहते हैं रेक्टम। क्या कहते हैं इसको? इसे हमने कह दिया ये वाला पार्ट जो है रेक्टम वाला पार्ट होता है। इसे हिंदी में क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं मलाशय। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है मलाशय। और ये जो मलाशय वाला भाग होता है स्टूडेंट बेसिकली क्या होता है, मैंने कहा ये जो अनडाइजेस्टेड फूड होते हैं वो बेसिकली कहां आकर जमा हो जाते हैं? मैंने कहा अपचित भोज्य पदार्थ जो होते हैं ये यहां पर आकर क्या हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं। ठीक है, अब देखिए अब ये रेक्टम वाला पार्ट जो है ये भी आगे ओपनिंग शो करेगा किसमें, ये जो पार्ट आपको दिख रहा है यहाँ पे बेसिकली अगर इस पार्ट को हम लेबल करें तो ये पार्ट जो आपको दिखाई दे रहा है इसे क्या कहते हैं, इसे कहेंगे, ये बेसिकली है एनल केनाल। क्या है, मैंने कहा ये पार्ट जो है एक केनाल जैसा स्ट्रक्चर है, इसे कहेंगे एनल केनाल। और लास्ट में यहाँ पे एक स्लिट जैसा स्ट्रक्चर है, एनल केनाल जो है अब ओपनिंग शो करते हैं किसमें, मैंने कहा ये पार्ट क्या है, इसका एनस वाला पार्ट है, इसे हम क्या कहते हैं, गुदा मार्ग कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, इसे गुदा मार्ग कहा जाएगा, ठीक है। तो आपने यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल के साथ साथ डाइजेस्टिव ग्लैंड को मैंने यहाँ पे हर एक पर्टिकुलर पार्ट को इस अनलेबल्ड डायग्राम में क्या किया है, लेबल किया है, ठीक है। वन मोर टाइम हम इन सभी पर्टिकुलर पार्ट्स के बारे में क्या करने वाले हैं, स्टडी करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर ये जो पार्ट होता है इसे मैंने क्या कहा, ये इसका माउथ का पार्ट था, ठीक है। माउथ में ही ओरल कैविटी और बकल कैविटी वाला पार्ट है। ये बताने की बिल्कुल जरूरत नहीं है कि ओरल कैविटी में टिथ, टंग और पैलेट आते हैं, क्योंकि हमने डिस्कस कर लिया है पहले भी। यहाँ पर ये जो कान के पास, ईयर के पास जो आपको ये स्लाइवरी ग्लैंड दिखाई दे रहे हैं, इसे क्या कहते हैं, पैरोटिड स्लाइवरी ग्लैंड कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड की बात किया यहाँ पे, लेकिन ये जो ये पार्ट जो है इसका लिंगुआ है और ये इसका टंग वाला पार्ट है। टंग वाले पार्ट के वेंट्रल सरफेस पे नीचे की तरफ अदर भाग पे जो ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं सलाइवरी ग्लैंड, इसे क्या कहते हैं, इसे इसे हम कहते हैं सबलिंगुअल सलाइवरी ग्लैंड कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, सबलिंगुअल सलाइवरी ग्लैंड कहते हैं। उसके बाद देखिए, उसके बाद जो पार्ट होता है इसे हम क्या कहेंगे, ये वाला जो पार्ट है ये इसका लीवर वाला पार्ट है। क्या है, मैंने कहा लीवर वाला पार्ट है। यहाँ पर भी आपको दो लोब्स, दो प्रकार के पालियां अलग अलग दिखाई दे रही हैं। ये बायलॉब्ड स्ट्रक्चर होता है, फर्स्ट लार्जेस्ट जो है यहाँ पे डाइजेस्टिव ग्लैंड कंसीडर किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये मैंने कहा ये फेरिंग्स वाला पार्ट था, फेरिंग्स से जो फूड है वो बेसिकली 25, 25 सेंटीमीटर जो लॉन्ग एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, इस नलिका वाले स्ट्रक्चर में आते हैं। इसोफेगस जो है अब ओपनिंग शो करता है, मैंने कहा कौन से पार्ट में, स्टमक के फर्स्ट पार्ट, इसे क्या कहते हैं, कार्डियक या फिर कार्ड कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या करेगा, ये ओपनिंग शो करेगा। अब यहाँ पे ये स्टमक वाला पार्ट हो गया, इसके लास्ट पार्ट को हमने यहाँ पे मेंशन किया है पायरोलिक पार्ट बोल दिया है। ये पायरोलिक पार्ट अब ओपनिंग शो करते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट ड्यूोडेनम में। तो मैंने यहाँ पर ये जो मोस्ट क्वाइलिंग लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, कुंडलन जैसी कुछ संरचनाएं आपको दिखाई दे रहे हैं, ये क्या कहलाते हैं, ये इसे स्मॉल इंटेस्टाइन कहलाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन का जो लास्ट पार्ट होता है जिसे हम इलियम कहते हैं, ये लार्ज इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट सीकम जो होता है उसमें क्या करेगा, ओपनिंग शो करेगा। अब यहाँ पे सीकम जो है आगे जो है फैल जाता है, कौन से वाले पार्ट में, मैंने कहा second part of large intestine यहाँ पे मैंने बनाया है, जिसे हम कहते हैं कोलोन। कोलोन के भी, के भी थ्री पार्ट्स को मैंने इस डायग्राम में मेंशन किया है। एक था एसेंडिंग कोलोन, एक यहाँ पे ये अनुप्रस्थ भाग जो होता है इसका, इसे हम कहते हैं ट्रांसवर्स कॉलोन, और ये क्या है, मैंने कहा ये डाउनवर्ड जो पार्ट होता है इसे कहते हैं डिसेंडिंग कॉलोन। डिसेंडिंग कॉलोन जो है रेक्टम वाला पार्ट में क्या करता है, ओपनिंग शो करता है, और रेक्टम जो है ये लार्ज इंटेस्टाइन का थर्ड पार्ट होता है, मलाशय, जहां पे अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो स्टोर हो जाते हैं, संग्रहित हो जाते हैं। रेक्टम जो है वो ओपनिंग शो करेगा एनस में, और एनस से फाइनली हम बात करेंगे यहाँ पर क्या, यहाँ पे एनस से पहले मतलब यहाँ पे रेक्टम और एनस के बीच में भी एक कैनाल जैसे स्ट्रक्चर थे जिसे हमने क्या कह दिया, एनल कैनाल कह दिया। अब यहाँ पे देखिए लीवर के पास में ये जो आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, यहाँ पे बाइल का संग्रहण होता है, पित्त का संग्रहण होता है, स्टोरेज होता है, इसे हमने कहा गॉल ब्लेडर, ठीक है। अब यहाँ पे गॉल ब्लेडर के पास में ही आप देख रहे हैं बेसिकली यहाँ पे ये जो पार्ट होता है ग्रहणी वाला भाग और स्टमक और गॉल ब्लेडर के लेटरल साइड में, पार्श्वीय भाग में यहाँ पर पेनक्रियाज जो है एक सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड होते हैं, सेकेंड लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड होते हैं, जो कि यहाँ पर क्या होते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। तो हमने पर्टिकुलर इस लेक्चर में जो है एलिमेंट्री कैनाल के साथ साथ डाइजेस्टिव ग्लैंड और उसके जो Human Digestive System जो है इसकी उत्पत्ति किस प्रकार से होती है, इसका ओरिजिन कैसे होता है, एक्टोडर्मल किस पर्टिकुलर भाग का होता है, एंडोडर्मल किस भाग का होता है, और साथ साथ ये जो Human Digestive System का जो एटिपिकल डायग्राम होता है जिसमें मैंने हर तरह के ऑर्गन्स को क्या किए हैं, रिप्रेजेंट किए हैं, इसके बारे में हमने स्टडी किया। इन द नेक्स्ट लेक्चर हम क्या करेंगे, अब हम पर्टिकुलर इसके पार्ट्स के बारे में स्टडी करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको माउथ के बारे में बताऊंगा, माउथ के बाद माउथ में भी हम बेसिकली पैलेट की बात करेंगे, फिर टंग की बात करेंगे, फिर मैंने आपको फिर बेसिकली हम डिस्कस करेंगे टिथ के बारे में, ठीक है। टिथ को डिस्कस करने के बाद हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ फेरिंग्स, फेरिंग्स का क्या वर्क होता है, फिर इसोफेगस जो कि एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं उसके भी एटिपिकल स्ट्रक्चर को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय राजधानी।